हेलो बच्चों, नमस्कार। तो भाई आज हम शुरू करने जा रहे हैं ओम्स लॉ के आगे फैक्टर अफेक्टिंग ऑफ कंडक्टर। ठीक है, फैक्टर अफेक्टिंग ऑफ कंडक्टर देख लेता हूं एक बार पूरे प्रॉपर नाम यही है ना, factor affecting the resistance of conductor, sorry the resistance of conductor. Hindi में क्या बोलेंगे? चालक के प्रतिरोध को प्रभावित करने वाले कारक, को प्रभावित करने वाले कारक। ठीक है जी, चालक को प्रभावित करने वाले कारक। ठीक, अब देखिए चार पॉइंट हैं इसके, आज हम सिर्फ वही चार पॉइंट पढ़ेंगे, उसके नेक्स्ट क्लास में फिर इस चैप्टर को खत्म करा दूंगा। चलिए, पहला है बाय लेंथ ऑफ कंडक्टर, चालक की लंबाई द्वारा, चालक की लंबाई द्वारा, यानी कि रेजिस्टेंस जो होता है, देखो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल वाली बात तो मैंने आपको पढ़ाई दी थी, तो रेजिस्टेंस जो होता है वो लेंथ के, किस, किसके लेंथ के, कंडक्टर के लेंथ के, चालक की लंबाई के अनुक्रमानुपाती होता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। और अगर ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है तो इसका मतलब क्या है बच्चों कि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का मतलब ये हुआ कि अगर लेंथ ज्यादा है तो रेसिस्टेंस ज्यादा होगा, लेंथ कम है तो रेसिस्टेंस कम होगा। यानी मतलब अगर किसी वायर की लेंथ ये है और सेम विड्थ, विड्थ लेकिन क्या होनी चाहिए भाई, सेम होनी चाहिए, विड्थ, विड्थ सेम होनी चाहिए और मटेरियल भी सेम होना चाहिए। अगर ये कॉपर का है, ये भी कॉपर का है, ठीक, इसकी विड्थ भी सेम है, इसकी विड्थ भी सेम है, तो यानी जब इस प्रकार से कोई सीक्वेंस बनता है तो जिस हिसाब से इसकी लेंथ रहेगी, अगर लेंथ ज्यादा तो रेजिस्टेंस भी ज्यादा, लेंथ कम तो रेजिस्टेंस भी कम। जहां पर मटेरियल और विड्थ दोनों क्या है, सेम है, पदार्थ और भाई क्या उसकी मतलब उसका एरिया, एरिया एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन, ठीक है, क्षेत्रफल क्या है जी, समान है, क्या है, समान है, ठीक है, इस तरीके से है बच्चों। तो यानी लेंथ ज्यादा तो रेसिस्टेंस ज्यादा, लेंथ कम तो रेसिस्टेंस भी कम। कहने का मतलब अगर लेंथ को डबल कर दिया जाए तो रेसिस्टेंस भी डबल हो जाएगा, और अगर लेंथ को हाफ कर दिया जाए तो रेसिस्टेंस भी हाफ हो जाएगा। ठीक है बच्चों, चलिए इसके बाद आता है, इसके बाद आता है क्या, second, temperature, temperature of conductor, चालक का तापमान। हाँ जी, चालक का तापमान। भाई रेजिस्टेंस जो होता है वो चालक के तापमान यानी टेम्परेचर के भी क्या होता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। मतलब अगर टेम्परेचर बढ़ा दोगे तो रेजिस्टेंस भी बढ़ जाएगा, टेम्परेचर घटा दोगे तो रेजिस्टेंस भी घट जाएगा। कहने का मतलब क्या है कि मान लीजिए आपके पास ये वायर है और आपको अच्छे से पता है कि इसमें इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो इधर उधर पड़े हुए हैं, या मान लीजिए इलेक्ट्रॉन्स अच्छा भला फ्लो कर रहे हैं चुपचाप, एक लाइन में फ्लो कर रहे हैं। कौन? इलेक्ट्रॉन्स, ये फ्लो कर रहे हैं। लेकिन अचानक क्या हुआ कि किसी ने एक हिस्से का टेम्परेचर बढ़ाना शुरू कर दिया कंडक्टर के। अब जब कंडक्टर का जैसे ही टेम्परेचर बढ़ाएँगे तो आपको तो पता ही है कि जो पार्टिकल्स होते हैं वो हमेशा मूव करते रहते हैं, और जब कोई फोर्स लग जाए तो और ज्यादा मूव करते हैं। तो बच्चों अभी तो फिलहाल फोर्स यहाँ से लग रहा था तो सीधा मूव कर रहे थे, लेकिन अचानक अब यहाँ से हीट जब हुआ तो बच्चों उसने देखा क्या किया, उसने कुछ इस प्रकार से ऊपर नीचे मूव किया, कुछ इस प्रकार से ऐसे मूव किया कि भाई हमें यहाँ पे क्या दिखाई दिया, हमें यहाँ पे ये दिखाई दिया कि सारे के सारे इलेक्ट्रॉन्स अपने डायरेक्शन से मूव आउट हो गए और क्या करने लगे, कहीं भी इधर उधर मूव कर रहे हैं। इसका मतलब क्या है, जब कहीं भी इधर उधर मूव करेंगे तो क्या वो अपने पीछे वाले को डायरेक्ट सीधा निकलने देंगे? बिल्कुल नहीं निकलने देंगे। और जब इस तरीके से डायरेक्ट वो सीधा नहीं निकलने देंगे तो वहाँ पे भीड़ बढ़ने लगेगी, और भीड़ बढ़ने लगेगी तो भाई क्या होगा, वहाँ पे रुकावटें बढ़ने लगेंगी, रेसिस्टेंस बढ़ने लगेगा। क्यों? क्योंकि हमने टेम्परेचर बढ़ाया। और वही जब आप इस टेम्परेचर को डिक्रीज करने लग जाओगे, वापस अपने आप क्या होगा, सारे इलेक्ट्रॉन्स अपने आप सीधी लाइन में फ्लो करने लगेंगे। इट मींस टेम्परेचर कम हुआ तो रेसिस्टेंस भी अपने आप क्या हो गया बच्चों, कम हो गया। ठीक है, अच्छा अभी सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट रह रहा है, और इसके बाद है थर्ड। थर्ड क्या है? थर्ड है नेचर ऑफ मटेरियल। थर्ड क्या है? नेचर ऑफ मटेरियल। ठीक है, पदार्थ की प्रकृति, पदार्थ की प्रकृति। ठीक है जी, अब पदार्थ की प्रकृति में क्या है भाई, तो सुनेंगे जरा ध्यान से। तो नेचर ऑफ मटेरियल में क्या है कि जिस हिसाब का आप मटेरियल लगाएँगे उसी हिसाब से भाई इलेक्ट्रॉन्स का फ्लो रहेगा। अब जैसे मान लीजिए मैं चार पॉइंट ले लेता हूँ, मान लीजिए अपने घर में अपने गोल्ड, कॉपर, सिल्वर और भाई एल्यूमिनियम, ये चार वायर के बारे में आप लोगों ने बात की, ठीक है। आप, आप कल को आपकी जॉब लगेगी, आप एक नया घर लेंगे, घर लेने के बाद यानी कि जैसे कहीं जमीन ले ली, अब घर बना रहे हैं हम, घर बनाएँगे, वायरिंग वाले को बुलाएँगे, तो वायर वाला भाई आपने खूब पैसा कमाया, खूब अच्छा खासा वेल सेटल्ड हो, ठीक है। तो आप जो इलेक्ट्रिशियन है उसने बोला कि हाँ भाई बताइए तार लगवानी है तो कौन सी तार, तो आप पूछोगे बताओ आप कौन सी कंपनी की, ठीक है। तो भाई वो आपके भाई पैसों को देख के ज्यादा खुश है, तो आपको थोड़ा सा उसने भाई सजेस्ट किया क्या कि भाई आप ना गोल्ड की वायर लगवा लीजिए पूरे घर में, ठीक है, सोने के तार वाले घर होगा, सब नाम हो जाएगा, ठीक है। एक ने कहा एल्युमिनियम की तार लगवाओ, एक ने कहा सिल्वर की तार लगवाओ, एक ने कहा कॉपर की तार। तो आपने भाई तीन चार ठेकेदार पकड़े, तीन चार ठेकेदार से आपने सजेशन लिया और सबने अपने अपने राय दी, ठीक है। लेकिन भाई क्या आप रोहित सर से साइंस पढ़ रहे हैं तो बेफिक्र रहिए, क्योंकि आपके साथ ऐसा कोई धोखा होने वाला है नहीं, ठीक है। तो हमने क्या देखा कि भाई गोल्ड पहली बात बहुत ज्यादा कॉस्टली, सच बात है भाई बहुत ज्यादा कॉस्टली, ये हम बियर नहीं कर पाएँगे। चलो एक पल को बियर कर भी लिया तो भाई क्या है, ये क्या होता है, रेसिस्ट फ्री होता है ऑलमोस्ट। क्या होता है, रेसिस्ट फ्री, प्रतिरोध इसका बिल्कुल नल होता है, नल मतलब ना के बराबर होता है। जब बच्चों यहाँ पे नल के बराबर रेसिस्टेंस होगा तो आप बताओ अगर इसके अंदर ELECTRICITY फ्लो कर देंगे तो क्या होगा, ELECTRICITY फ्लो, फ्लो कर दी, मतलब कहने का मतलब यह है कि अभी आप अपने घर में स्विच बंद करते हैं तो तुरंत लाइट बंद हो जाती है, स्विच ऑन करते हैं तुरंत लाइट जल पड़ती है। लेकिन गोल्ड वाले में पता है क्या होगा, स्विच बंद कर भी दोगे ना तब भी थोड़ी देर के लिए लाइट जलती रहेगी। क्यों? जब तक उस तार का सारा करंट उस तक ना पहुँच जाए, जब तक उसका फ्लो वहाँ तक ना पहुँच जाए। तो मतलब क्या है कि अगर किसी इंसान को गलती से करंट लग गया, ऐसा दुनिया में कोई बच्चा ही नहीं है जिसको करंट आज तक ना लगा हो, कोई इंसान ही नहीं है, बहुत रेयर इंसान होंगे जिसको आज तक करंट ना लगा हो, और भविष्य के लिए वो अपना कह भी नहीं सकता कि मुझे कभी लगेगा भी नहीं, हो सकता भाई कभी लग जाए। तो इसका मतलब हमने क्या देखा कि भाई ये तो रेसिस्ट फ्री ही नहीं है, ये तो सॉरी ये तो पूरी तरह से रेसिस्ट फ्री है। रेसिस्ट फ्री मतलब प्रतिरोध है ही नहीं इसमें, मतलब अगर किसी को गलती से करंट लग गया तो तुम अगर स्विच बंद भी कर दोगे तो थोड़ी देर के लिए और उसे लगता रहेगा और इससे बहुत बड़ा खतरा हो सकता है। तो भैया इसको तो हमने कर दिया फेल। सेम केस सिल्वर का भी, सिल्वर भी क्यों? क्योंकि अगर सिल्वर के बारे में बात की जाए तो आपको तो अच्छे से पता है, हाँ भाई आपको तो अच्छे से पता है क्या, जो सबसे बेस्ट कंडक्टर होता है, the best conductor, the best conductor of ELECTRICITY, of ELECTRICITY, ELECTRICITY, हाँ जी कौन होता है? सिल्वर। याद रखना बच्चों कि सिल्वर जो होता है वो ELECTRICITY का बेस्ट कंडक्टर होता है, सबसे बढ़िया उत्तम चालक। हिंदी वाले लिखेंगे कि भाई विद्युत, विद्युत का उत्तम, विद्युत का उत्तम चालक है, उत्तम चालक है।
ठीक है जी। तो कौन है the best conductor of ELECTRICITY, मतलब क्या, विद्युत का उत्तम चालक कौन है, सिल्वर है, चांदी है। ठीक है बच्चों, अब बात आती है कि कॉपर की वायर लगवा लो एल्युमिनियम की, तो आप बोलोगे कि भाई बताओ चलो दोनों का क्या है, तो क्या आएगा सबसे बड़ी बात कि देखो भाई एल्युमिनियम का वायर आपको थोड़ी सस्ती पड़ेगी, आपको एल्युमिनियम की वायर क्या पड़ेगी, थोड़ी सी सस्ती पड़ेगी, और प्लस एल्युमिनियम की वायर सस्ती होने के साथ साथ, एल्युमिनियम की वायर सस्ती होने के साथ साथ लेकिन एक प्रॉब्लम है इसमें, क्या, कॉपर थोड़ी सी महँगी लेकिन बेटर। रीजन, अगर इसको आपने लगवा दिया तो ये आपका लगभग लगभग थर्टी इयर्स के लिए कहीं नहीं गया। एल्युमिनियम आपने लगवा दिया तो ये रहेगा, लेकिन ये आपका टेन टू ट्वेल्व ईयर के लिए रहेगा। मतलब क्या हुआ कि हम थोड़े से कॉस्ट का अगर फर्क देखें तो इनकी लाइफ का ऊपर आ जाती है बात कि भाई इसकी लाइफ बहुत कम है और इसकी लाइफ बहुत ज्यादा है। अब सीधी बात है, कोई इंसान अगर घर बनवाएगा तो ऐसा तो है नहीं कि पांच साल दस साल के लिए भाई मैं तो अपना रह लिया, अब मेरे बच्चे देखते रहेंगे क्या करना है, या मेरे पोते देखते रहेंगे क्या करना है, ऐसा कोई नहीं सोचता। सब सोचते हैं कि एटलीस्ट एक जनरेशन के लिए मेरा घर बिल्कुल सही सलामत रहे, यह हर किसी की सोच होती है। तो इसलिए लोग क्या करते हैं भाई, थोड़ा सा खर्चा ही सही लेकिन यूज किसको करते हैं, कॉपर को। तो इट मीन्स क्या हुआ कि हम क्या देख रहे हैं, जैसे जैसे मटेरियल हम चेंज करते जा रहे हैं उसकी एबिलिटी भी लगातार क्या होती जा रही है, चेंज होती जा रही है। तो इसका मतलब ये हुआ कि एल्युमिनियम की एबिलिटी क्या कहती है, एल्युमिनियम की एबिलिटी कहती है भाई कि ये आपको सब कुछ सही देगी, रेसिस्टेंस सही देगी, लेकिन इसकी लाइफ कम है। लेकिन कॉपर आपको क्या देगा भाई, रेसिस्टेंस भी ठीक ठाक दे देगा और लाइफ भी अच्छी दे देगा। तो इसका मतलब लोग अपने घरों में कॉपर की वायर लगवाना इसलिए पसंद करते हैं। ठीक है, तो इन फ्यूचर जब आप लोग भी घर बनाएँगे तो अपना क्या करेंगे भाई, कॉपर की वायर को यूज करना पसंद करेंगे भाई, इंस्टेड किसकी जगह भाई, एल्युमिनियम की जगह। और हाँ, छोटे मोटे कामों के लिए जैसे ट्यूब लाइट्स हो गई या कोई अदर फैन वगैरह हो गया, तो उसमें आप एल्युमिनियम के, अ, वायर को यूज अच्छे से कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि ये आपको इतनी लाइफ, यानी जो लाइट है, अब ये लाइट हमारे यहाँ पे लगी है तो कोई भी लाइट आपको बारह साल की लाइफ नहीं देगी, दस साल की लाइफ नहीं देगी, एक दो साल तीन साल, तो उसके लिए एल्युमिनियम वायर सफिशियंट है। लेकिन जो बड़ी-बड़ी चीजें होती हैं जैसे लोग एसी लगवाते हैं तो उन सब में आप देखते हैं मोस्टली कॉपर वायर का यूज करने के लिए कहा जाता है। तो वही सारी चीजें हैं बच्चों। तो चार, ये चार पॉइंट हैं इसमें, लेकिन मैंने तीन पढ़ा दिए कि भाई कंडक्टर के रेसिस्टेंस को कौन-कौन इफेक्ट करता है। एक लेंथ करता है, ठीक है, दूसरा टेम्परेचर करता है, और तीसरा कौन करता है, नेचर ऑफ मटेरियल करता है। एक लास्ट पॉइंट और रह रहा है चौथा, ये नोट करो, फिर फटाफट मैं आपको फोर्थ पॉइंट कराता हूँ, एरिया ऑफ कंडक्टर। इसके बाद ये लास्ट टॉपिक है, खत्म फिर हो जाएगा। नोट कर लो इसको वीडियो पॉज करके।
कर लिया? चलो अब ये लास्ट पॉइंट, और इसके बाद ये आपका चैप्टर आधे से ज्यादा खत्म हो जाएगा और इसकी एक क्लास बाद पूरी तरीके से ELECTRICITY खत्म। Last point, area of cross section of conductor, चालक के अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल, अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल। चलिए तो समझिए पहले अनुप्रस्थ काट होता क्या है। अगर आप सभी को ये पॉइंट दिख रहा होगा सामने वाला, ये पॉइंट अगर दिख रहा होगा तो आप अच्छे से समझ गए होंगे कि ये सर्कुलर पॉइंट है। अब अगर मैं इसी का बच्चों सेक्शन करता चला जाऊँ, ऐसे काटता चला जाऊँ, ऐसे लगातार काटता चला जाऊँ, काटता चला जाऊँ, हर बार आपको यही पॉइंट दिखाई देगा। तो इसका मतलब क्या हुआ कि भाई जब हम क्रॉस करके इसका सेक्शन कर रहे हैं, लगातार काट भी रहे हैं, तब भी हमको लगातार यही हिस्सा दिख रहा है। तो इसलिए इस हिस्से को क्या बोला जाता है, area of cross section of conductor या वायर, चालक के अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल। ठीक है जी। चलिए, रेसिस्टेंस का इसके साथ रिलेशन होता है इनवर्सली प्रोपोर्शनल। कैसा रिलेशन होता है? Inversely proportional. और हम बहुत पहले ही बात कर चुके हैं कि इनवर्सली प्रोपोर्शनल क्या होता है। मतलब इनवर्स, इनवर्स मतलब उल्टा, प्रोपोर्शनल मतलब रिलेशन, उल्टा रिलेशन। उल्टा रिलेशन मतलब क्या? एरिया ज्यादा तो रुकावट कम, एरिया कम तो रुकावट ज्यादा। शायद मुझे इसमें कुछ भी समझाने की जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि मान लीजिए मैं सीधी सी बात कहता हूं, आपके पास एक मान लीजिए इतनी मोटी वायर है और मैं एक कहता हूं इतनी मोटी वायर है। अब आप बता दो, सीधी सी बात है, किसमें ज्यादा फ्लो कर पाएँगे? बताने की जरूरत नहीं, इसी में ही भाई ज्यादा फ्लो करेंगे। क्यों? एरिया ज्यादा है, रुकावटें अपने आप कम हो जाएँगी। एरिया यहाँ पे कम है तो रुकावटें अपने आप क्या हो जाएँगी? ज्यादा। भाई आप हाईवे पे गाड़ी चलाओगे तो ऑब्वियस सी बात है भाई सत्तर अस्सी नब्बे कुछ नहीं आपके लिए, भगा दोगे। लेकिन मैं आपको कहूँ आप अपनी गली के अंदर बाइक चला के दिखा दो मुझे सत्तर अस्सी पे, तुरंत अगली आंटी रोक लेंगे आपको, कहेंगे ला भाई अपनी बाइक की चाबी दे दे इधर। क्यों? क्यों बोलेंगे आपसे ऐसा? क्योंकि भाई जब आप देख रहे हैं गली बहुत पतली है, नैरो है, बहुत ही ज्यादा, इतनी ज्यादा कंजेस्टेड है जहाँ पे खुद लोग चलने के लिए मुश्किल हो रहे हैं, तो वहाँ पे आप सत्तर की स्पीड में गाड़ी चलाना चाहते हैं, पॉसिबल ही नहीं है। रीजन बहुत ज्यादा रुकावट। क्यों? एरिया बहुत ज्यादा कम, तो इसलिए जब एरिया कम रहेगा तो रुकावटें बढ़ेंगी और एरिया जब ज्यादा रहेगा तो रुकावटें अपने आप घटेंगी। तो ये कंसेप्ट है किसका? एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन का। लेकिन आपको एक पहले कंसेप्ट सीखना पड़ेगा। क्या?
अब एक कंसेप्ट सीखना पड़ेगा, क्योंकि इसमें अगर आप ऐसा बोल देते हो कि एरिया डबल करने पर रेसिस्टेंस हाफ, तो याद रखना पेपर में आंसर तुरंत गलत। तो लास्ट एक कंसेप्ट रह रहा वो फटाफट देख लो। क्या कि मान लीजिए आपके पास एक ये वायर है ऐसे, ठीक है, ध्यान से सुनना क्या कह रहा हूं। अब इसी वायर को, अब इसी वायर को मैं मोड़ने वाला हूं, इसी वायर को मैं क्या करने वाला हूं, मोड़ने वाला हूं। कैसे? कुछ इस टाइप से, ऐसे और ऐसे। ये देखो मैंने वायर को क्या कर दिया भाई, ऐसे यहाँ से लिया और इसको ऐसे मोड़ के रख दिया इसके ऊपर, तो ये हो गया ऐसे फोल्ड, ठीक है। अब जरा ध्यान से देखना, ये भी एक सर्कुलर है तो पूरा का पूरा एरिया है, और ये भी सर्कुलर है, पूरा का पूरा एरिया है, हाँ कि ना। और भाई सर्कल का एरिया होता है पाई आर स्क्वायर। क्या होता है सर्कल का एरिया? पाई आर स्क्वायर, जिसमें से मैं पाई तो हटा ही रहा हूं, क्यों? क्योंकि पाई है भैया कांस्टेंट, ये अपनी जगह पे वैल्यू हमेशा क्या रखेगा, फिक्स। जो भी चेंज करेंगे हम लोग रेडियस को चेंज करेंगे, त्रिज्या को चेंज करेंगे, सही बात है। मतलब जब जब मैं एरिया बढ़ाऊँगा तो किसके टर्म में बढ़ेगी बच्चों, स्क्वायर के टर्म में बढ़ेगी। किसके टर्म में? स्क्वायर के टर्म में, मतलब वर्ग के रूप में बढ़ेगी। किसके रूप में बढ़ेगी? वर्ग। मतलब अगर आप दुगना करते हो तो दो का स्क्वायर चार हो गया, तीन गुना करते हो तो तीन का स्क्वायर नौ, चार गुना करते हो तो चार का स्क्वायर सोलह, पाँच गुना करते हो तो पाँच का स्क्वायर पच्चीस। आज तक चार से ज्यादा आया नहीं है, मैं इतना बता दूँ, लेकिन फिर भी पाँच तक कर लो। अब जरा ध्यान से सुनना, रिलेशन क्या कहता है? रिलेशन कहता है R is inversely proportional to area. Resistance जो है व्युत्क्रमानुपाती है क्षेत्रफल के, ठीक है। अब ध्यान से सुनना क्या बता रहा हूं। अगर मान लो आप, अगर आप एरिया को क्या करते हो, डबल, एरिया को डबल, और एरिया किसमें चेंज होता है, स्क्वायर में, तो ये रहा स्क्वायर। तो हमने क्या देखा कि जब एरिया को डबल कर रहे हैं तो रेसिस्टेंस क्या आ रहा है भाई, दो का स्क्वायर चार, दो का स्क्वायर चार। स्क्वायर का मतलब समझते हो? देखो बताता हूं। अगर मान लीजिए दो का स्क्वायर लिखा हुआ है ना, तो स्क्वायर का मतलब होता है टू मल्टीप्लाई में टू। अगर इसकी पावर तीन लिखी हुई है तो two multiply two multiply two, इस तरह तीन बार। तो इस तरीके से दो का स्क्वायर तो टू इंटू टू फोर, यानी एरिया को जब मैंने डबल किया, एरिया को जब मैंने डबल किया तो रेसिस्टेंस मेरे पास क्या मिला, जल्दी बता दो, एक चौथाई। इसी प्रकार अगर मान लीजिए एरिया को मैं क्या कर दूँ, तीन गुना कर दूँ, तो भाई तीन, एरिया किसमें चेंज होता है हमेशा, स्क्वायर में। तो जल्दी बता दो, तीन का स्क्वायर नौ, यानी कि अगर एरिया को मैं तीन गुना कर रहा हूँ तो रेसिस्टेंस मेरे पास क्या आ रहा है, एक बटा नौ। इसी तरह एरिया को चार गुना करके देखना आप, ठीक। नेक्स्ट पड़ाव पे आते हैं अब। अब लेकिन मान लीजिए, अब लेकिन मान लीजिए हर बार एरिया को डबल ट्रिपल तो करूँगा नहीं। मान लो मैंने इस बार यहाँ पर यहां पर मैंने क्या किया, एरिया को हाफ कर दिया बच्चों। एरिया को क्या कर दिया, हाफ कर दिया। हाफ करता हूं तो चलो ठीक है, लेकिन एरिया है तो एरिया के ऊपर क्या लगेगा, स्क्वायर लगेगा। चलो खोलो बच्चों जरा इसको। एक का स्क्वायर क्या होता है बच्चों, एक, और दो का स्क्वायर अभी अभी ताजा ताजा हमने क्या पढ़ा, चार। अब देखो, आप खुद ही समझना, एक डिजिट के नीचे एक कैसा नंबर है, भिन्न की संख्या है, बटे की संख्या है, इस तरीके से बटे। तो जब भी किसी नंबर के नीचे बटे की संख्या आ जाए, ठीक है, तो उसको पलट देना चाहिए, मतलब ऊपर कर देना चाहिए पलट के। जैसे यहाँ पे एक नंबर है और ये नंबर है, इसको पलटोगे तो इस तरीके से क्या आएगा, ऊपर, और ये ऊपर आके कैसा बन जाएगा, ध्यान से देखना, ये ऐसे है पलट के ऊपर, तो पलट के ऊपर आएगा तो चार ऊपर एक नीचे, और चार एकम चार हर बच्चा जानता है। तो हमने क्या देखा बच्चों, जल्दी बता दो। हमने ये देखा कि जब एरिया को किया गया आधा तो रेसिस्टेंस क्या हो गया, आधे का स्क्वायर एक बटा चार, पलट दिया क्या बन गया, चार, यानी कि प्रतिरोध कितना आ गया, चार गुना। तो आप देख रहे हो क्या फर्क पड़ रहा है कि जब एरिया डबल तो प्रतिरोध चौथाई, जब एरिया आधा तो प्रतिरोध कितना, चार गुना। इसी प्रकार अगर मैं एरिया का वन थर्ड कर देता हूं तो रेसिस्टेंस कितना हो जाएगा बच्चों, नौ गुना। क्यों? क्योंकि तीन का स्क्वायर नौ। कोई दिक्कत? तो इस तरीके से बच्चों ये बहुत प्यारा और बहुत बड़ा कंसेप्ट है। इस पूरे कंसेप्ट को आपको बहुत अच्छे से समझ के चलना है। मैंने देखो एक एक चीज बिल्कुल स्लो स्लो तरीके से लेके चला हूं। क्यों? क्योंकि हमें पता है कि एरिया जो होता है वो स्क्वायर के टर्म में बढ़ता है। किसके टर्म में बढ़ता है? स्क्वायर के टर्म में। इसलिए इस पूरे कंसेप्ट को प्रॉपर तरीके से अच्छे से कर लेना, क्योंकि यही एक ऐसा कंसेप्ट है इस टॉपिक से जो सबसे ज्यादा बार अभी तक एग्जाम में पूछा गया है। ठीक, तो चलो अब ये कर लेना आप लोग, आज का यही लास्ट कंसेप्ट है। ठीक, इसके बाद नेक्स्ट क्लास में इस चैप्टर को खत्म कराने की जिम्मेदारी रहेगी। ठीक, और आज ये पूरे तरीके से कर लो, पिछले जितने भी क्लासेस थी वो भी रिवाइज कर लेना। फिर नेक्स्ट क्लास में मैं ये खत्म करवा के आप लोगों को जितने भी डीपी वगैरह सब में जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आए हुए हैं वो सारे क्वेश्चंस कवर करवाऊंगा। ठीक है, तो चलो आज की क्लास यहीं खत्म करते हैं।